नमस्कार दर्शकों, चुनावी बेला में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं दीपिका। तो आज हम खड़े हैं वार्ड नंबर चार में, जहां से जो हैं आज़ाद उम्मीदवार यहां से राकेश हांडा जी और विक्की जी हैं जो हैं वो यहां से पार्षद पद के लिए उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरे हैं। तो आइए हम उनसे जानते हैं कि उनका चुनाव चिन्ह क्या है और उनका प्रचार प्रसार जो है वो कैसा चला हुआ है, लोगों का कैसा समर्थन जो है उन्हें मिल रहा है। नमस्कार सर, एचटूडे में आपका स्वागत है।
नमस्कार जी, नमस्कार नमस्कार। मैं राकेश हांडा, लॉ ग्रेजुएट हूँ और वार्ड नंबर चार शिवनगर हमीरपुर से बतौर आज़ाद प्रत्याशी चुनाव लड़ रहा हूँ। वैसे तो हमारा परिवार वार्ड नंबर चार से मेरे पापा चार बार पार्षद रहे हैं, एक बार वार्ड नंबर छः से रहे हैं, एक बार वार्ड नंबर आठ से रहे हैं। जब वार्ड नंबर आठ से रहे थे तो हमारा जो वार्ड नंबर चार था वो महिला आरक्षित था, तो वार्ड नंबर चार से उस टाइम हमारी भाभी जी जीती थी। अब चुनाव चुनाव मैदान में उतरे हैं, लोगों को आशीर्वाद चाहिए। हम तो निस्वार्थ सेवा करते हैं, पहले भी करते आए हैं और आगे भी करेंगे। और मेरा जो चुनाव चिन्ह है वो ताला चाबी है और 10 जनवरी को आपने सब लोगों ने मेरे को आशीर्वाद देना है।
सर, ईवीएम मशीन में कौन से नंबर पे आपका?
दूसरे नंबर पर मेरा बटन होगा, दूसरे नंबर का बटन दबाकर मेरे को कामयाब, बाहरी बहुत मदद से कामयाब करवाएं।
सर, आप जैसे प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोगों का कैसा समर्थन मिल रहा है आपको?
बिल्कुल बिल्कुल समर्थन मिल रहा है, बिल्कुल आशीर्वाद मिल रहा है। काफ़ी भारी बहुमतों से हम जीतेंगे और मेरी प्राथमिकता रहेगी, जैसे जो भी कार्य होगा वार्ड नंबर चार का तन मन धन से उसको पूरा किया जाएगा। चाहे चाहे वो नाले का चैन चैनलाइजेशन है, चाहे वो सीवरेज है, चाहे वो गंदी नालियां हैं, सड़क है, बिजली है, पानी है, सब कार्य प्राथमिकता के आधार पर किए जाएगा। क्योंकि ये नहीं है कि बजट नहीं आता है, करोड़ों का बजट आता है नगर परिषद के पास, पर ये पता नहीं कहाँ खर्च किए करते हैं। और इस बार जो है वो पढ़ी लिखी पढ़े लिखे पार्षद आएंगे परिषद में और कोई गूठा छाप या कोई ठेकेदारी प्रथा नहीं रहेगी।
सर, आप जैसे प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोग क्या समस्याएं जो हैं वो आपके समक्ष रख रहे हैं?
समस्याएं हैं बाढ़ में, छोटी गलियां हैं, बिल्कुल थिकली पॉपुलेटेड बाढ़ है ये, तो समस्याएं तो हैं ही, तो इसको इनका समाधान चुनाव जीतने के बाद किया जाएगा।
ओके सर, आप जो हैं हॉकी के भी प्लेयर रह चुके हैं, तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी कि खेल का मैदान छोड़ के आप चुनावी मैदान में उतरे हैं?
ये चुनाव तो हमारी विरासत है, ये तो हमारे बुजुर्गों का देन है। बाकी मैं नेशनल प्लेयर हूँ हॉकी का, सात बार नेशनल खेला हूँ, इंटरवर्सिटी खेला हूँ, मैंने प्रतिनिधित्व भी किया हिमाचल प्रदेश हॉकी टीम का। तो बस यही मेरी गुंजाइश है वार्ड के लोगों को, भाइयों से बहनों से मेरे को आशीर्वाद दें और 10 जनवरी को जो है वो वोट ताला चाबी में डालें।
ओके, धन्यवाद सर हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे वार्ड नंबर चार के राकेश हांडा जी, जिन्होंने बताया कि वार्ड के लोगों द्वारा जो भी समस्याएं जो हैं उठाई जाएंगी उन्हें ये पूरी प्राथमिकता के साथ पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो ये थे वार्ड नंबर चार से राकेश हांडा जी।